श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। दोस्तों, तेरह फरवरी को फाल्गुन मास की सप्तमी तिथि है। इस सप्तमी तिथि को सोमवार पड़ रहा है और फाल्गुन मास का सोमवार हिंदू धर्म में बहुत ही अधिक महत्वता रखता है। यह सभी बातें हम सभी को पता है। पूज्य गुरुजी पंडित प्रदीप जी मिश्रा की कथा को श्रवण करने के बाद मिश्रा जी का आंकड़े की जड़ वाला उपाय आपको करना है। यह छोटा सा उपाय विधिवत रूप से विस्तार पूर्वक हम पहले जानेंगे, उसके बाद आप यह उपाय करिएगा। इस सोमवार को पूरी विधिवत रूप से विस्तार पूर्वक पूरी श्रद्धा भाव से अगर आप यह उपाय करेंगे तो आपके घर में जो समस्याओं का जो दौर चल रहा है, आपका भाग्य आपका साथ नहीं दे पा रहा है, तो इस उपाय के करने से आपके भाग्य में आपको परिवर्तन देखने को मिलेगा। साथ ही में बाबा महाकाल की अपार कृपा आपको मिलेगी। इस आंकड़े की जड़ का उपाय पूज्य गुरुजी पंडित प्रदीप जी मिश्रा ने गर्भ नहीं ठहर रहा है, औरतों के समस्याएं आ रही हैं तो उसके लिए भी बताया था। साथ ही में मिश्रा जी ने इस उपाय को एक और अलग तरीके से करने का भी बताया था। तो अगर आप गर्भ धारण वाला वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल पर आपको उपलब्ध हो जाएगा। पूज्य गुरुजी पंडित प्रदीप जी मिश्रा का यह आंकड़े की जड़ वाला उपाय आइए जानते हैं। इस उपाय को करने के लिए सबसे पूर्व आपको एक छोटी सी आंकड़े की जड़ लेनी है, शुद्ध होनी चाहिए। सोमवार के दिन ही आप यह आंकड़े की जड़ लेकर आइएगा। एक शुद्ध लोटा जल और यह दोनों सामग्री लेकर किसी भी नज़दीकी शिव मंदिर में आपको चले जाना है। आंकड़े की जड़ छोटी हो, बड़ी हो, कैसी भी, किस प्रकार की भी आप ले जा सकते हैं, जो कि शिवलिंग पर अर्पित हो सके। एक शुद्ध लोटा जल और यह दोनों सामग्री शिव मंदिर में ले जाने के बाद आपको क्या करना होगा कि जो आंकड़े की जड़ आप अपने साथ लेकर आए हैं उसे ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करते हुए आपको शिवलिंग के ऊपर अर्पित कर देनी है। उसके बाद कुछ देर मंडी मंदिर में बैठकर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम ओम नमः शिवाय मंत्र का आपको जप करना है। शुद्ध लोटा जल लेकर विस्तार पूर्वक बिल्कुल पतली धार से आपको शिव जी को जल अर्पित करना है। इस बात का आप अवश्य महत्वपूर्ण ध्यान रखिएगा, बिल्कुल पतली धार से आपको शिव जी को जल अर्पित करना है। आंकड़े की जड़ शिवलिंग के ऊपर अर्पित करने के बाद शुद्ध लोटा जल लेकर आपको शिव जी को जल अर्पित ओम नमः शिवाय श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का जप करते हुए कर देना है। यह छोटा सा उपाय विस्तार पूर्वक पूरी श्रद्धा विश्वास से अगर आप करेंगे तो आपका भाग्य जो साथ नहीं दे रहा है, आपके जीवन में बहुत परेशानियां आपको झेलनी पड़ रही है और यह समस्याओं का दौर, परेशानियों का दौर आगे बढ़ता ही जा रहा है, खत्म नहीं हो पा रही है, तो एक बार इस छोटे से उपाय को पूज्य गुरुजी पंडित प्रदीप जी मिश्रा के इस फाल्गुन मास की सप्तमी तिथि को सोमवार के दिन एक बार अवश्य करके देखिएगा। अगर आप इस उपाय से जुड़ी हुई और कुछ विशेष जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। पंडित प्रदीप जी मिश्रा के ऐसे ही उपाय आगे भी जानने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव।